हेलो स्टूडेंट्स, आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज हम एक और ऑनलाइन डेटाबेस को जानेंगे। इसका नाम है EMBL. EMBL की फुल फॉर्म है यूरोपियन मॉलिक्यूलर बायोलॉजी लैब और यह यूरोपियन बायोइन्फॉर्मेटिक इंस्टीट्यूट EBI का हिस्सा है। EMBL एक यूरोपियन डेटाबेस है। इसकी स्थापना 1974 में हुई और इसका मुख्य उद्देश्य मॉलिक्यूलर बायोलॉजी रिसर्च को सपोर्ट करना है। मैं यहाँ एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जो भी डेटा जेनबैंक और DDBJ में उपलब्ध है, वही डेटा EMBL में भी पाया जाएगा, क्योंकि यह तीनों डेटाबेसेस एक दूसरे के साथ कोलैबोरेशन में वर्क करती हैं। EMBL EBI का वेबसाइट एड्रेस है www.ebi.ac.uk। इसकी साइट कुछ इस तरह से दिखाई देती है। आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ एक सर्च टैब है जिसमें आप किसी जीन, प्रोटीन या केमिकल के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। जैसे कि मैं अपनी सर्च में टाइप करूँगा इंसुलिन जीन ह्यूमन और ड्रॉप डाउन मेन्यू में से सेलेक्ट कर सकता हूँ किसी स्पेसिफिक ऑप्शन को। तो जैसे मुझे न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस रिट्रीव करना है तो मैं न्यूक्लियोटाइड को सेलेक्ट करूँगा और सर्च ऑप्शन को प्रेस करूँगा। मेरे सामने विभिन्न सर्च रिजल्ट आ जाएंगे। इसमें से मैं अपने इंटरेस्ट के हिसाब से सिलेक्शन करके उस पर्टिकुलर एक्सेशन नंबर को प्रेस करूंगा। नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार ओपन हो जाएगा। इसमें लेफ़्ट साइड हम रीड कर सकते हैं कि ऑर्गेनिज्म ह्यूमन है, इसका एक्सेशन नंबर लिखा है, मॉलिक्यूलर टाइप है जीनोमिक डीएनए, इसकी टोपोलॉजी लीनियर है और इसका बेस काउंट, इसका साइज़ 2381 है, डेटा क्लास इसकी स्टैंडर्ड है, टैक्सोनॉमिक डिवीजन ह्यूमन है और राइट साइड में दो इंपॉर्टेंट ऑप्शंस हैं, EMBL और फास्ट ए। EMBL पर अगर हम क्लिक करेंगे तो इस जीन की डिटेल इंफॉर्मेशन आ जाएगी, जैसे हमने जेनबैंक और DDBJ में देखा। और अगर हम फास्ट ए पर क्लिक करेंगे तो इस जीन का fast A nucleotide sequence format हमें मिल जाएगा, जिसमें न्यूक्लियोटाइड हमें स्टार्टिंग में ग्रेटर देन साइन के साथ मिलेगा। इसके नीचे भी दो ऑप्शंस हैं। पब्लिकेशन पर क्लिक करने पर हमें इस जीन से रिलेटेड पब्लिकेशन मिल जाएंगी। सीक्वेंस वर्जन फिर से हमें EMBL इंफॉर्मेशन और फास्ट ए इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा। तो यह EMBL का रिव्यू है। आशा है आपके लिए यह सेशन लाभकारी होगा। मैं इस सीरीज़ को पूर्ण सहयोग देने के लिए अर्चना मैम का आभार प्रकट करता हूँ। आप सभी का भी शुक्रिया।